नमस्कार फ्रेंड्स आप सभी क्या एक बाप से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है और फ्रेंड्स आज हम फर्स्ट पेपर से रिलेटेड एक इंपार्टेंट पॉइंट पे थोड़ा सा चर्चा करेंगे तो फ्रेंड्स वो आपका पॉइंट्स है कम्निकेशन यानि कि फ्रेंड्स संचार तो फ्रेंड्स देखिए कम्निकेशन से संबंधित क्विश्चन फर्स्ट पेपर में एवरी एक्जाम में पूछे जाते हैं नेट के तो फ्रेंड्स चलिए इससे कुछ इंपॉइंट्स हम लेके आये हैं तो थोड़ा सा उसको हम आप के साथ describe करेंगे तो चलिए friends जानते हैं आज के importance points के बारे में तो friends यहाँ पे प्रभावी सम प्रेशड के अवरुधक तत्व के बारे में हम जानेंगे तो friends अगर हम कहीं question पूछता है कि प्रभावी सम प्रेशड के अवरुधक तत्व कौन से हैं तो friends यहाँ पे आता है आपका निडायक परक होना तो friends यह अवरुधक तत्व है यानि कि प्रभावी सम प्रेशड में यह प्रेशड का काम कर देता है क्योंकि friends अगर हम पहले ही निडाय ले लेते हैं कि किसी भी चीज में कि यह ऐसा ही होगा तो friends अगर हम मान के ही चलते हैं तो हमारी सोच डिवलप हो जाती है कि पाजिटिव अगर सोचते हैं तो पाजिटिव अगर निगेटिव सोचते हैं तो निगेटिव तो friends पहले ही निडाय परक हो जाना यह गलत होता है आपको पहले देखना पड़ेगा पजिस्थिति को फिर आपको निडाय लेना होगा तो friends यह निडाय परक होना यह एक barriers है तो friends चलिए next आपका आता है रच्छातमक अभिविति तो friends यह रच्छातमक अभिविति भी एक अवरुधक तत्यों के अंतरगत आपका आता है factors है यह तो friends हम अगर बचाओ अपने वाले position में आ जाएंगे तो friends यह भी एक परिशानी का अपने प्रफावी सम्परेशर में काम करता है चलिए friends आता है फिर कठीन सब्तों का प्रियोग तो friends आपको पता ही है कि अगर आपका language आपके जो learner है या हम communication जो आपके communication में सेंडर से receiver के तरफ जो communication हो रहा है friends तो वो अगर यह कठीन सब्दों का यूज होगा तो friends यहां पे जो receive कर रहा है तो यह friends receiver आपका यह सही से receive नहीं करेगा क्योंकि इनको उन वर्ड के बारे में जानकारी ही नहीं रहेगा तो friends यह एक काफी पड़ा और उधर तक्तुमें आता है friends तो friends आगे आता है friends एक नीती प्रवचन तो फ्रेंट नीती प्रवचन भी आपका एक वेरियर्स का काम करता है आपको याद रखना होगा तो friends फिर आता है एक पच्छी सोच अस्थापित करना तो friends एक पच्छी सोच अस्थापित करना यह एक वेरियर्स में आपका मतलब और उधक तत्व एक good communication में आता है friends क्योंकि friends आप इसमें biasness अगर करने लगेंगे तो friends आपका communication बिल्कुल ही प्रभावित होता है और ये और उधक तत्व में आपका आ जाएगा क्योंकि friends आपका सोच सरुभामिक होना चाहिए जो कि सभी पे आपका बराबर से thinking होना चाहिए नहीं आप एक factors पे आप एक बिंदु पे ही बैठे रहें तो friends चलिए ये और उधक तत्व आपका प्रभावि संप्रेशड के कुछ थे चलिए friends नेक्स्ट कुछ पॉइंट है उस पर चलते हैं तो च्छैती संप्रेशड या समतल संप्रेशड फ्रेंड्स ये किसको कहते हैं तो friends अगर question पूछता है च्छैती संप्रेशड या समतल संप्रेशड किसे कहते हैं तो friends ये संप्रेशड जो होता है एक ही अस्तर के विभिन व्यक्तियों के मद्य संप्रेशड होता है तो friends अगर चैती संप्रेशड या समतल संप्रेशड कहें तो friends ये एक ही अस्तर के विभिन व्यक्तियों के मद्य संप्रेशड होता है तो friends तो म और कि जो CEO's के बैठक अगर हो रहा है तो friends अगर यह वहां पर भागग्रूप में भाग ले रहे हैं तो वहां पर जो संसे हो रही है friends तो वो 36 संसे जो बाधने समतल संसे में आती है Friends यह एक उधार है लेकिन ये अन्य प्रकार पे भी लागू होता है जहां पर एक समान संप्रेशर होता है फ्रेंट्स समान अस्तर की बाते होती हैं समान एकोल लिवल की लोग होते हैं तो वहां पर ये छैती संप्रेशर होता है चलिए फ्रेंट्स से नेक्स्ट पे हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट है कच्छा में संप्रेशर करते समय सावधानिया तो फ्रेंट्स ये एक टीचर से सम्मंधित सावधानियों के बारे में बताया जा रहा है कि कच्छा में संप्रेशर करते समय सावधानिया क्या रखनी चाहिए तो फ्रेंट्स कच्छा में संप्रेशर कर परिवर्थन यानिकि आपका आता है वाईस आपका लेवल से संबंधित होता है तो आपका जो स्वर आपका आवाज है वो फ्रेंट्स एक अस्तर की होने चाहिए ऐसा नह बहुत की वह अनियंत्रित तरीके का हो तो फ्रेंट्स ये आपके संप्रेसर के समय साउधानिया रखनी चाहिए फिर आता है फ्रेंट्स सहयोगी समा देश का प्रियोग सेकेंड आता है फ्रेंट्स सहयोगी समा देश का प्रियोग सेकेंड आपका आता है अगर ये कहीं देता है फ्रेंट्स तो आपको याद रखना होगा तो फ्रेंट्स फिर आता आपका नजरे मिलाने तो फ्रेंट्स यहाँ पे एक इंपोर्टेंट होता है कि टीचर अगर अपने इस्टुडेंट्स से इंट्रेक्शन सही से नहीं करेगा और फ्रेंट्स अगर वो आखे मिलाके यानि इस्टुडेंट्स से वो डिर्कली तौर पे वो कनेक्ट होता है तो फ्रेंट्स वो काफी इंपर्टेंट होता है तो फ्रेंट्स अगर यहाँ नजरे मिलाने की बात हो रही है तो फ्रेंट्स अगर इस पे हम ध्यान नहीं देते हैं तो student and teacher relationship एक बढ़िया नहीं होता है और अगर एक बढ़िया relationship डिवलप नहीं होता है तो friends वो आपका communication बेटर नहीं होगा तो friends यहाँ पे आपको सावधाणिया रखना चाहीए की नजरे मिलाने पे तो friends नेक्ष्ट आपका आता है समवाद अस्थापित करना तो friends यह आपको पता ही है कि समवाद अस्थापित करना यह काफ़ी इंपोर्टेंट है आपको इसको friends आपको कच्छा संफ्रेशर में जब समवाद अस्थापित कर रहे हैं तो जब आपका बहतर हो चलिए आते हैं नेक्ष्ट पे वापका सरल सब्दों का उसावधानियां जब आप कम्निकेशन करते हैं तो वहां पर आप सरल सब्दों का प्रियोग करें जो कि आपका communication easily तरीके से transfer हो रहा है यहाँ से और वहाँ तो friend sender से receiver के तरफ अगर easily word का use होगा तो friends यह काफी जल्दी यहाँ पे आपका receive होगा ओके friends चलिए अब next point आपका है friends की कच्छा संप्रेशर्म के बाधक ततो कौन से हैं तो friends यह भी एक important point है कच्छा संप्रेशर के बाधक तत्व तो friends आपने उपर देखा की प्रभावी संप्रेशर के अरोधक तत्व और यह है classroom situation के friends बाधक तत्व कौन है तो friends उपर और नीचे से आपको difference यहाँ पे मिलेगा और आपको याद रखना है ऐसा न हो कि उपर का जो point था नीचे को point में आप प्रभावित हो जाएं तो friends यह अलग है वो friends था friends प्रभावी संप्रेशर के अरोधक तत्व एक friends effective communication के वो अरोधक तत्व के बारें बात कर रहा था और यह friends आता है आपके classroom से संबंधित संप्रेशर के जो तत्व effect कर रहे हैं उनके बारे में तो friends चलिए पहले पे चलते हैं यह है रूची का आभाव तो friends यह बहुत ही बड़ा यह तत्व है कि friends अगर रूची का आभाव student में होगा तो friends यह आपका communication सही से नहीं होगा और यह effect होगा चलिए friends आता है फिर उत्साह की कमी बिल्कुल friends यह उत्साह की कमी अगर उत्साह की कमी होगी तो friends यह सीखने में बहुत ही लिंदी होगा तो friends अगर यह उत्साह की कमी है तो शीखने में बहुत ही मुश्किल होगी और हमना आरक संप्रेशर सही दिशा में नहीं जाएगा चलिए नेक्स्ट है प्रबल संप्रेशर विधि का आभाव तो friends प्रबल संप्रेशर विधि जो हम संप्रेशर विधि का यूज कर रहा है फ्रेंड्स अगर उसका आभाव होता है तो भी हमारा बाधक का काम करता है कच्छा संप्रेशर में अगर वो सहीविदी का प्रियूग न किया जाए तो चलिए फ्रेंड नेक्ष्ट आपका है संप्रेशर सामगरी की कमी हाँ फ्रेंड्स बिल्कुल यहां पे करेक्ट है कि आपका एक बाधक्तत में आएगा तो फ्रेंड्स नेक्ष्ट है संप्रेशर माध्यम की कमी हाँ फ्रेंड्स संप्रेशर माध्यम की भी कमी के कार और रूसलता है जब हम यहां से यहां अपने कम्निकेशन यानि की को चलाते हैं तो फ्रेंड्स अगर हमारे पास कोई माध्य नहीं होता है अच्छा तो यहां आपका पहुंचने में दिक्कत होती है और वो आपके लिए बहतर नहीं होता है चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट आपका आता है वातावरर संबंधित कमिया तो फ्रेंड्स बिल्कुल वातावरर संबंधित कमिया भी आपको बहुत बड़ा इफ अगर देखें तो वहां पर ग्लास्रूम की लाइट से पहुज़ें आती हैं क्लास्रूम के यह जो आपके जंगले हैं विन्डोस यानि की उसमें अगर सही नहीं है वहां पर प्राव्लम आती हैं वहां साउंड का अगर सही आपका system नहीं है तो वहाँ पे भी ये आपको effect करती है तो friends और सारी भी चीजे हैं जो आपके classroom के environment को अगर सही से लेकी नहीं चलते हैं तो friends यहाँ पे वो आपके संप्रेशन में एक बाधक तत्य के रूप में उभर के सामने आती हैं ओके friends चलिए यह थोड़ा सा communication से संबंधित आप लोग के लिए हम video मनाये थे friends चलिए इसे संबंधित next video बहुत चलती हम आपके लिए लेके आएंगे friends तब तक के लिए thanks for watching और friends क्रिपया feedback जरूर दें जिससे की पता चले कि इसमें अगर हम कहीं पे भी error आ गया हो तो हम आपको उसको दूर करने की कोशिज करें thanks friends